नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Welcome back to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। एक बड़ी खबर, एक बड़ी अपडेट इस वीडियो में आज हम आपको देने जा रहे हैं। BPSC 15 मार्च की शिक्षक बहाली परीक्षा रद्द। जी हाँ, ईओयू की जांच में प्रश्न पत्र लीक के खुलासे से पर आयोग ने लिया फैसला। जी, ईओयू के ही खुलासे से आयोग ने फैसला लिया है। सतासी हजार से अधिक पदों पर होनी है भर्ती। फोर पॉइंट तिरसठ यानी कि साढ़े चार लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। होली के बाद ही नई तारीख की घोषणा होगी। झारखंड से पकड़े गए थे 270 अभ्यर्थी। पेपर लीक अभियुक्तों को रिमांड पर लेगी ईओयू। तो चलिए इस खबर को विस्तार से देखते हैं। जो लोग चैनल पर नए जुड़े हैं एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लीजिएगा ताकि BPSC का पल पल का अपडेट आपको मिलता रहे। ये खबर पटना छप के आ रही है और हिंदुस्तान पेपर के मेन पेज पर इस न्यूज़ को प्रकाशित किया गया है। बिहार लोक सेवा आयोग, जिसे हम लोग कहते हैं BPSC, ने तीसरे चरण की दोनों पालियों की शिक्षक भर्ती परीक्षा को रद्द कर दिया है। जी हाँ, बात हम कर रहे हैं सिक्स टू एट की और वन टू फाइव की। पहली पाली में सिक्स टू एट की परीक्षा हुई थी और दूसरी पाली में वन टू फाइव की परीक्षा हुई थी और दोनों की परीक्षा रद्द कर दी गई है। परीक्षा 15 मार्च को हुई थी। पेपर लीक होने के कारण आयोग ने यह फैसला लिया है। BPSC के मुताबिक परीक्षा की नई तिथि की घोषणा बाद में की जाएगी, यानी कि अभी उसकी घोषणा नहीं हुई है, बाद में की जाएगी कब इसका परीक्षा होगा, क्योंकि इसके लिए अब फिर से क्वेश्चन बनाया जाएगा, छापा जाएगा, फिर डेट सेटअप किया जाएगा, तो हो सके इसकी तारीख होली के बाद ही आ सकती है। अगर हो भी तो मार्च तो नहीं होगा, अप्रैल नहीं होगा, हो सके अप्रैल में ही आ जाए इसका डेट, कोई बड़ी बात नहीं है। उम्मीद है कि होली के बाद ही नई तारीख घोषित होगी। दोनों पालियों की परीक्षा के लिए पौने चार लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। हालांकि उपस्थिति पचासी प्रतिशत रही थी। वहीं 5 अप्रैल को माध्यमिक व उच्च माध्यमिक की संभावित परीक्षा पर भी आयोग ने स्थिति स्पष्ट नहीं की है, यानी कि नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ की जो 5 तारीख को परीक्षा होने वाली है उस पर भी अभी भी स्पष्ट नहीं किया गया है। ईओयू में दर्ज प्राथमिकी के बाद आयोग ने लिया फैसला। BPSC ने आर्थिक अपराध इकाई ईओयू से पेपर लीक की बाबत साक्ष्य की मांग की थी। साथ ही BPSC की ओर से प्रतिनियुक्त नोडल पदाधिकारी के माध्यम से ईओयू की प्राथमिकी में उल्लेखित कुछ बिंदुओं पर भी जानकारी देने को कहा था। आर्थिक अपराध इकाई ने आयोग को पत्र लिखकर बताया था कि अनुसंधान के क्रम में किसी भी प्रकार की सूचना एवं मुहरबंद इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस किसी कार्यालय इकाई के साथ नियमानुसार साझा नहीं किया जा सकता है। आर्थिक अपराध इकाई द्वारा दर्ज की गई प्राथमिकी में परीक्षा पूर्व ही प्रश्न पत्र लीक होने की बात कही गई है, यानी कि परीक्षा प्रश्न जो प्रश्न है वो छपने से पहले ही लीक हो गया है। आर्थिक अपराध इकाई की ओर से इस बात का भी उल्लेख किया गया है कि प्रश्न पत्र परीक्षा शुरू के पूर्व ही संगठित गिरोह के पास पहुंच गए थे। इन्हीं बिंदुओं पर विचार विमर्श के बाद आयोग ने अभ्यर्थियों को हित में परीक्षा को रद्द करने का निर्णय लिया है। आयोग ने फिलहाल परीक्षा की नई तारीख घोषित नहीं की है। आयोग के मुताबिक परीक्षा की तिथि बाद में घोषित की जाएगी, ये बात BPSC की ओर से कहा गया है। अब देखिए, झारखंड से पकड़े गए थे 270 अभ्यर्थी। 270 अभ्यर्थी ऐसे हैं जो बेचारे पकड़े गए हैं, साथ जेल भी गए हैं। शिक्षक भर्ती के तीसरे चरण की परीक्षा 15 मार्च को दो पालियों में आयोजित की गई थी। परीक्षा शुरू होने के पहले ही ईओयू ने झारखंड पुलिस के सहयोग से हजारीबाग के कुर्रा, पदमा और बरही स्थित कोहिनूर होटल एवं मैरिज हॉल में छापेमारी की थी। यानी कि हजारीबाग के तीन जगह पर कुर्रा, पदमा और बरही, तीनों होटल में ही छापेमारी हुआ था। इस दौरान होटलों के कई कमरों के अलावा मैरिज हॉल में 270 से अधिक अभ्यर्थियों को बैठाकर प्रश्न पत्र का उत्तर रटवाया जा रहा था। मौके से जब्त प्रश्न पत्र का मिलान BPSC से प्राप्त प्रश्न पत्रों से कराया गया, जो हूबहू था। सभी 270 अभ्यर्थियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। फिलहाल ईओयू इस मामले की जांच कर रही है। जांच में खुलासा हुआ कि कोलकाता स्थित प्रिंटिंग प्रेस से प्रश्न पत्र लीक हुआ था।
अब देख सकते हैं कि सत्तासी हज़ार से अधिक पदों पर होनी है भर्ती। जी हाँ, BPSC TRE 3.0 की बात करें तो इसमें जो सीटें हैं वो सतासी हज़ार के आसपास हैं। बिहार में तीसरे चरण की शिक्षक भर्ती के तहत सतासी हज़ार सात सौ चौहत्तर पदों पर भर्ती होनी है। इसके लिए फोर पॉइंट तिरसठ यानी कि साढ़े चार लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। प्राथमिक स्कूल में एक लाख साठ हज़ार छः सौ चौवालीस, मध्य में दो लाख तेरह हज़ार नौ सौ चालीस, माध्यमिक में एक लाख चौवालीस हज़ार सात सौ पैंतीस और उच्च माध्यमिक में इकसठ हज़ार नौ सौ छियासी ने आवेदन किया है। वहीं इसमें कई अभ्यर्थियों ने कई वर्गों के लिए अलग-अलग आवेदन फॉर्म भरे हैं। ऐसी स्थिति में परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों की संख्या पाँच लाख इक्यासी हज़ार तीन सौ पाँच के करीब बना हुआ है। पेपर लीक अभियुक्तों को रिमांड पर लेगी ईओयू। जी हां, शिक्षक बहाली के तीसरे चरण की परीक्षा का प्रश्न पत्र लीक मामले के गिरफ्तार हुए आरोपियों को जल्द ही ईओयू एसआईटी रिमांड पर लेगी। इनसे इस बारे में पूछताछ भी करेगी। तो ये एक छोटा सा अपडेट हमने आपको दिया दोस्तों। इस तरह का और भी कुछ अपडेट आएगा तो उस अपडेट से भी हम आपको रूबरू जरूर कराएंगे, क्योंकि शिक्षक BPSC शिक्षक बहाली से रिलेटेड ही हम आपको खबर देते आते रहते हैं। जैसे ही कोई नया तिथि या डेट अनाउंस होगा तो उस पर भी वीडियो बना के हम आपको बताएंगे। तो फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।